हेलो दोस्तों, YASH Tv पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप स्ट्रॉन्ग बुलिश ब्रेकआउट्स पकड़ना चाहते हो cup and handle pattern की मदद से, तो ये scanner आपके लिए बहुत काम का होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि cup and handle pattern के बेसिक्स क्या है। Cup and handle pattern ये कुछ इस तरह का दिखता है, आपकी स्क्रीन पर है और ये बुलिश ब्रेकआउट्स के समय पाया जाता है। और cup and handle pattern का जब भी फॉर्मेशन यहाँ पर कंप्लीट होता है, तब इस पॉइंट के बाद हमें एक अच्छी बुलिश रैली देखने मिलती है। तो इसी cup and handle pattern को मैं आपको एक लाइव चार्ट के अंदर निकाल कर दिखाऊंगा एंड उसके अंदर मैं आपको फॉर्मेशन बताऊंगा कैसा रहता है। ये दोस्तों केवल एक डिज़ाइन है, यहाँ पर cup and handle pattern properly बनाया गया है, लेकिन लाइव चार्ट के अंदर आपको ये प्रॉपरली नहीं दिखता है। वो कैसे स्पॉट करना है ये मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए सीधे बढ़ते हैं लाइव चार्ट पर। सो, अभी दोस्तों हम आ चुके हैं लाइव चार्ट्स के अंदर। यहाँ पर मैंने एपटेक का डेली चार्ट ओपन किया है और इसके अंदर मैं आपको cup and handle pattern का फॉर्मेशन दिखाने वाला हूँ। सो, आज की डेट है सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल और अभी मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ लाइव चार्ट्स में cup and handle pattern कैसे दिखता है। पहले आप ये चार्ट को ऑब्जर्व कर लो, कहाँ पर आपको cup and handle pattern नजर आता है वो आप सोचो। अभी मैं आपको यहाँ पर ये बनाकर दिखाता हूँ। तो cup and handle pattern कुछ यहाँ पर बना है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये इसका कप बना है और ये इसका हैंडल पैटर्न बना है और ये जो पॉइंट है इसके बाद में स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट आया है। सो, आज की डेट सेवनटीन्थ है, इसके बाद में आप चेक कर सकते हो कि स्टॉक में आगे क्या हुआ है। सो, यहाँ पर cup and handle pattern का एक बहुत ही बढ़िया एग्जाम्पल हमें देखने मिल रहा है। सबसे पहले तो cup and handle pattern में स्टॉक ये अप ट्रेंड में होना चाहिए, जो कि ये स्टॉक अप ट्रेंड में है। उसके बाद स्टॉक प्राइस में एक पॉज आता है, अप ट्रेंड के अंदर एक पॉज आता है और स्टॉक प्राइस नीचे गिरने लगता है। तो यहाँ पर भी सिमिलर काइंड ऑफ चीज़ हुई है। उसके बाद में स्टॉक प्राइस नीचे गिरी है एंड वापस slowly and steadily stock price ने रिकवर किया है। यू शेप रिकवरी स्टॉक में दिखी है। यू शेप रिकवरी के बाद फिर एक बार अप ट्रेंड में एक पॉज आता है, तो ये मैं पहले आपके लिए डिलीट कर देता हूँ। यू शेप रिकवरी के बाद यहाँ पर वापस एक पॉज आ जाता है और उसके बाद स्टॉक में वापस हमें अप ट्रेंड देखने मिलती है। तो स्टॉक यहाँ से अप ट्रेंड वापस कंटिन्यू करता है। तो ये पॉइंट के बाद आपको एक अच्छी बुलिश रैली स्टॉक के अंदर देखने मिल सकती है। एपटेक की बात करें तो यहाँ पर से स्टॉक में हमें पहले तो 450 देखने मिल सकता है एंड इसके ऊपर 480 रुपए के लेवल्स भी देखने मिल सकते हैं। तो ये हो गया cup and handle pattern का डेमो। सो दोस्तों लाइव चार्ट्स के अंदर perfect cup and handle pattern identify करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। अगर आप इसे पहचान पाए और इस पैटर्न में अगर आप बाय करते हो ये लेवल पर, तो ये आपको बेस्ट रिजल्ट्स प्रोवाइड कर सकता है। बट इस फॉर्मेशन को आइडेंटिफाई करने आपको आना चाहिए। अभी दोस्तों हज़ारों स्टॉक्स मार्केट में लिस्टेड है और ये पैटर्न कब किस स्टॉक के अंदर फॉर्म होगा ये पता लगाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है।
इसके लिए आपको बहुत सारे चार्ट्स देखने पड़ेंगे, स्क्रीन से चिपके रहना पड़ सकता है और इसके अंदर आपका बहुत सारा टाइम एंड एफर्ट वेस्ट हो जाएगा। सो दोस्तों, स्ट्रीक यहाँ पर आपका काम ये बिल्कुल आसान कर देता है और आपको ज़्यादा चार्ट्स देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। स्क्रीन से चिपके रहने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा आपका एफर्ट भी इसमें नहीं जाने वाला। यहाँ पर बस दो क्लिक्स में आप एक scanner बना सकते हो और उसके अंदर जो रिजल्ट्स आएंगे तो कौन से स्टॉक में ये cup and handle pattern बना है वो आपको पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अभी जाते हैं सीधे स्ट्रीक प्लेटफॉर्म पर। अभी दोस्तों हम आ चुके हैं स्ट्रीक प्लेटफॉर्म पर। ये रूल बेस्ड ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जो आपको स्ट्रैटेजीज क्रिएट करने में मदद करता है, या फिर आप स्कैनर्स बना सकते हो, उन्हें बैक टेस्ट कर सकते हो एंड उसके रिजल्ट्स देख सकते हो। तो यहाँ पर ऑलरेडी बहुत सारी बनी बनाई स्ट्रैटेजीज है जो आप यूज़ कर सकते हो प्राइस एक्शन में, मोमेंटम में, या फिर स्कैनर्स देख सकते हो, chart pattern के scanners, bullish scanners, bearish scanners, intraday bearish, सब कुछ आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलरेडी बहुत सारे बने बनाए स्कैनर्स है जो आपको चा-, chart patterns बता रहा है कि ये स्टॉक में ये वाला chart pattern बना है और इसमें कितने मैच है वो भी आपको बता रहा है। सो ये आपका काम ये बिल्कुल आसान कर देता है। सो हमें cup and handle pattern find करना है, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले scanner पर चला जाऊंगा या फिर यहाँ से ही व्यू ऑल कर दूंगा। तो मैं व्यू ऑल पर क्लिक करता हूँ तो स्कैनर्स ओपन हो जाते हैं। मुझे कौन सा सर्च करना है तो मैं सर्च करूंगा cup and handle pattern. तो जैसे मैं कप लिखता हूँ, यहाँ पर cup and handle का पैटर्न इन्होंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, वही मुझे यूज़ करना है। तो मुझे ज़्यादा कुछ करना नहीं है, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे लिए scanner ये रेडी है। चार स्टॉक्स के मैच भी आ गए हैं जिनके अंदर cup and handle pattern बना है। तो यहाँ पर मुझे ज़्यादा एफर्ट नहीं डालना पड़ा, एक मुझे सिर्फ कप लिखना पड़ा और मेरे पास scanner आ गया। इसे मैं क्या करूँगा, स्कैन नाउ पर क्लिक करूँगा और इसे कॉपी कर लूँगा पहले तो। तो मैं cup and handle इसे लिख लेता हूँ और इसे सेव कर दूंगा। तो ये मेरे पास कॉपी हो जाएगा scanner. अभी मेरे पास स्टॉक्स की लिस्ट आ गई है कि कौन से कौन से स्टॉक्स में cup and handle pattern बना है, तो वो मैं चेक कर सकता हूँ। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर टाइम फ्रेम चेंज कर सकता हूँ, यानी कैंडल का इंटरवल मैं 10 मिनट का रख सकता हूँ। कोई दूसरे स्टॉक्स होंगे जिनमें 10 मिनट के टाइम फ्रेम में ये पैटर्न बना होगा, तो वो भी मैं स्कैन कर सकता हूँ। यहाँ पर ये थोड़ा टाइम लेगा और उसके बाद आपको स्टॉक्स की लिस्ट दे देगा जिनमें 10 मिनट्स टाइम फ्रेम में cup and handle pattern बना है। तो यहाँ पर अगर आप चाहो तो स्टॉक्स की लिस्ट भी चेंज कर सकते हो, आपको कौन से स्टॉक स्कैन करने हैं वो आप देख सकते हो, या फिर टाइम फ्रेम भी चेंज कर सकते हो। कंडीशन में आपको ज़्यादा चेंजेस नहीं करने हैं। ये सिस्टम की भाषा में इन्होंने लिखा है कि मुझे एक स्टॉक के अंदर अगर cup and handle pattern बन रहा है ये ये so and so time frame में, तो मुझे वो आप स्कैन करके दे दो या फिर फिल्टर करके दे दो, ताकि मुझे ज़्यादा चार्ट्स देखने नहीं पड़े।
तो यही हमें बताता है। तो मैं यहाँ पर डेली रखूँगा क्योंकि हमें डेली टाइम फ्रेम वाले cup and handle patterns चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास लिस्ट आ गई है कौन से स्टॉक्स में cup and handle pattern बना है। तो एक दो स्टॉक्स के चार्ट हम चेक कर लेते हैं। सबसे पहले मैं बिरला कॉर्पोरेशन चेक करूंगा। तो यहाँ से आप डायरेक्टली चार्ट्स ओपन कर सकते हो। ये जो जिगजैग लाइन है इस पर क्लिक करके चार्ट आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिरला कॉर्पोरेशन में ये cup and handle pattern तो फॉर्म हुआ है, बट यहाँ पर स्टॉक पैटर्न फॉर्म होने के बाद नीचे गया है। क्यों ऐसा हुआ है? तो यहाँ पर इसकी जो लॉन्ग टर्म ट्रेंड है ये डाउन साइड की है। तो ऐसे स्टॉक्स को हमें अवॉइड करना है और कोई अच्छा स्टॉक होगा तो वो देखना है। तो यहाँ पर ये जो cup and handle pattern बना था बट स्टॉक ने अच्छा रिएक्ट नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक डाउन ट्रेंड में था। तो कोई बात नहीं, ऐसे स्टॉक रहेंगे तो हम डायरेक्टली उसे यूज़ नहीं करेंगे और कोई दूसरा स्टॉक देख लेंगे। तो एक और स्टॉक हम देख लेते हैं, यहाँ पर अल्केम लैब्स देख लेते हैं ये कैसा है। तो इसका चार्ट ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हो इसमें cup and handle pattern बना है और ये cup and handle फॉर्मेशन है। तो मैं इसे हाईलाइट कर देता हूँ आपके लिए, तो आपको देखने के लिए अच्छा रहेगा। तो इससे मैं मोटा कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये यहाँ पर कप बना है और यहाँ पर इसका हैंडल बना है एंड इसका फॉर्मेशन यहाँ से स्टॉक में हमें अपसाइड देखने मिल सकती है। तो अपसाइड क्यों देखने मिल सकती है? क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी अप ट्रेंड में है और एक पॉज के बाद स्टॉक में हमें एक अच्छी मूवमेंट वापस एक बार देखने मिल सकती है। तो इस प्रकार आप scanner की मदद से cup and handle pattern वाले स्टॉक्स पकड़ सकते हो और आपका काम ये बिल्कुल आसान कर सकते हो। इसकी हम स्ट्रैटेजी भी बना सकते हैं, तो वो कैसे बनाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट के अंदर। तो दोस्तों अगर आपको स्ट्रीक यूज़ करना है तो स्ट्रीक ये एक पेड प्लेटफॉर्म है, इनके मंथली चार्जेस है, वो भी आप चेकआउट कर लीजिए। यहाँ पर इनके दो प्लान्स है, एक रेगुलर प्लान है एंड एक अल्टीमेट प्लान है। अल्टीमेट प्लान के अंदर आपको ऑफर मिल जाएगा, थर्टी परसेंट ऑफ आपको मिल रहा है अल्टीमेट प्लान के अंदर अगर आप ट्वेल्व मंथ्स का प्लान एक साथ बाय करते हो। सो स्ट्रीक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर क्लिक करके आप स्ट्रीक यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसमें से कुछ ना कुछ नया सीखने ज़रूर मिला है। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।